Hello friends, my food corner में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ वेज फ्राइड राइस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए उबले हुए चावल, 2 कटी हुई गाजर, 2 कटे हुए प्याज, 2 कटी हुई शिमला मिर्च, 2 कटे हुए टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, पिसी हुई हरी मिर्च, आप चाहे तो कटी हुई भी ले सकते हैं। ये हमने पैन में एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है, इसे हम थोड़ा गर्म होने के लिए रख देते हैं। ये ऑयल हमारा गर्म हो गया है, अब हम इसमें अपने प्याज डाल देते हैं। इसे थोड़ा पका लेते हैं। प्याज हमारे थोड़े से भुन गए हैं, अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। गैस हम हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। अब हम इसमें शिमला मिर्च और गाजर डाल देते हैं। इसे हम थोड़ा सा ही पकाएंगे। इसमें हम 1 चम्मच नमक डाल देते हैं, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, मिर्च का पेस्ट। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें टमाटर अपने अभी नहीं डाले हैं, टमाटर हम थोड़ी देर में डालेंगे क्योंकि टमाटर जल्दी पक जाते हैं। नमक आप अपने चावल और सब्जी के अनुसार डाल सकते हैं। सब्जी हमारी थोड़ी सी पक चुकी है, अब हम इसमें अपने टमाटर डाल देते हैं। अब सब्जी हमारी पक चुकी है, इसमें हम चावल डाल देते हैं। इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि फ्राइड राइस में ज़्यादा भुनी हुई सब्जी अच्छी नहीं लगती।
इसी तरह से खिलाकर इसमें डाल देंगे और थोड़ा थोड़ा हिलाते रहेंगे। इसे हम जल्दी जल्दी हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे ना लगे। इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे। अगर आपके पास नींबू अवेलेबल ना हो तो आप सिरका भी डाल सकते हैं। नींबू से फ्लेवर अच्छा आएगा इसलिए हमने डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमने ज़्यादा नहीं पकाया है, अभी हमारे फ्राइड Rice तैयार है। हम इसे बाउल में निकाल देते हैं। अब हमारे फ्राइड Rice सर्व करने के लिए एकदम रेडी हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें और अपने रिव्यूज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you for watching.